राधे राधे एवरीवन, आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ धनतेरस की पूजा विधि। बहुत ही सरल और बेसिक तरीके से इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे धनतेरस की पूजा आप किस तरह से कर सकते हो। बहुत ज़्यादा सामान की ज़रूरत नहीं है धनतेरस की पूजा में। नॉर्मल सा जो सामान होता है जो कि पूजा पाठ में अक्सर लगता ही है, वही सारा सामान हम आपको करके दिखाएंगे। तो सबसे पहले आप नीचे हल्दी से ज़मीन को लीप लें, यानी शुद्ध कर लें। उस पर अच्छी सी एक रंगोली आप ज़रूर बनाएं। रंगोली नहीं बनाना चाहते तो आप चौक भी पूछ सकते हैं, तो अपनी सुविधा के अनुसार आप देख लें। उसके बाद आप एक चौकी बिछा लें। चौकी नहीं है अगर आपके घर में तो आप पटा भी बिछा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो चौकी पटा जो भी हो आप बिछा लें। उस पर आप लाल कपड़ा अवश्य बिछाएं। लक्ष्मी जी की पूजा में हमेशा लाल कपड़ा बिछाया जाता है, तो आप हमेशा लाल कपड़ा ही बिछाएं। तो देखिए हमने यहाँ पर लाल कपड़ा बिछा लिया है। अब इसके बाद हम सबसे पहले पूजा में जलाया जाता है दीपक। कोई भी पूजा हो सबसे पहले पूजा में दीपक ही को प्रज्वलित किया जाता है। तो यहाँ हम घी का दीपक जला रहे हैं। पूजा में घी का दीपक जल, जलाया जाता है। तो थोड़ा सा चावलों का पुंज बनाएंगे हम और फिर उस पर रख देंगे अपना दीपक। दीपक को कभी भी बिना आसन की नहीं रखा जाता, तो हमेशा चावलों के पुंज के ऊपर दीपक को रखें हम। धनतेरस पर धन्वंतरी जी की पूजा की जाती है, जो कि आयुर्वेदिक के देवता हैं, और कुबेर जी की पूजा की जाती है, जो धन के देवता हैं। तो सबसे पहले हम करेंगे गणेश जी और गौरी जी का पूजन किया जाएगा, क्योंकि कोई भी पूजा हो सबसे पहले गौरी गणेश का ही पूजन किया जाता है। उसके बाद हम धन्वंतरी जी की पूजा करेंगे और कुबेर जी की पूजा करेंगे। तो सबसे पहले हमने चार बार चम्मच से जल डाला है। तो क्या है, जब किसी मेहमान को हम अपने घर पर बुलाते हैं तो सबसे पहले उसके हाथ धुलाते हैं, पैर धुलाते हैं, जल पिलाते हैं, फिर जाके उन्हें स्नान करवाते हैं। तो चार बार इसी मन में भाव करते हुए चार बार जल छोड़ेंगे। फिर चिन्ना में से आप एक बार नहलाएंगे, यानी पंचा में से आप एक बार नहलाएंगे, फिर उसके बाद आप शुद्ध जल से नहलाएंगे। गणेश की संपूर्ण विधि मेरे यूट्यूब चैनल पर है, तो आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। पूरी विधि के अनुसार मैंने उसमें बताया है कि किस तरह आप गौरी गणेश का पूजन कर सकते हैं, क्योंकि गौरी गणेश का जो पूजन होता है ना, वो हर पूजा में किया जाता है, तो आपको बहुत आसानी होगी। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से जाकर चेक कर सकते हैं। स्नान कराने के बाद हम अच्छे से कोरे कपड़े से भगवान का अंग प्रोक्षण करेंगे, मतलब उनके अच्छे शरीर को उनको पोंछेंगे। उसके बाद हम इत्र लगाएंगे। तो इत्र से आप भगवान की मालिश ज़रूर करें। हल्के हल्के हाथों से भगवान को मसाज करना है आपको। देखिए इस तरह से, जिस तरह हम अपने परफ्यूम लगाते हैं ना, उस तरह से भगवान की इत्र से हम मालिश करेंगे।
इत्र से मालिश करने के बाद हम भगवान को आसन देंगे, जिस जगह हम बिठाने वाले हैं भगवान को। तो देखिए इस तरह से मैंने, आप चाहें तो यहाँ पर अष्टदल कमल बना सकते हैं, स्वास्तिक बना सकते हैं। तो मैं सिंपल तरीके से आपको दिखा रही हूँ। थो, थोड़ा सा चावल लेकर मैंने आसन बिछा दिया है, उन पर चावलों के आसन पर मैंने भगवान को विराजमान कर दिया है। तो इसके बाद फिर हम भगवान को वस्त्र अर्पण करेंगे। तो कलावे के रूप में मैं यहाँ पर दो दो वस्त्र हमेशा अर्पण करती हूँ। आप भी हमेशा जब भी वस्त्र अर्पण करें दो वस्त्र अर्पण करें, एक धोती दूसरा दुपट्टा। तो यहाँ पे देखिए दो दो वस्त्र मैंने अर्पण कर दिए हैं। इसके बाद हम तिलक करेंगे। गणेश जी को हम चंदन लगाएंगे और माता गौरी को हम रोली का टीका करेंगे। उसके बाद चावल लगाएंगे। तो पूरी विधि इसी प्रकार होती है। इसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सी हल्दी लगा लूँगी जनेऊ में, फिर गणेश जी को अर्पण करूँगी। तो आप इस तरह से पहना दें गणेश जी को। भगवान को आप पंचामृत से स्नान ज़रूर कराएं। भगवान पंचामृत से स्नान करवाने से भगवान जी बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं, तो आप स्नान ज़रूर कराएं। कोई भी पूजा हो, अगर आप मूर्तियों की पूजा करते हैं तो आप स्नान पंचामृत से अवश्य करवाएंगे। इसका बहुत ज़्यादा फल होता है, तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। अगर आपके पास तस्वीर है तो तस्वीरों को तो हम स्नान नहीं करवा सकते, बाकी पूजा इसी तरह रहती है। उसके बाद हम गुलाल अबीर चढ़ाएंगे, सिंदूर चढ़ाएंगे। देखिए इस तरह से आपको चढ़ाना है, इसी तरह से पूजा की जाती है। इसके बाद हम फल चढ़ाएंगे, जो भी ऋतु फल होते हैं, आप फल हमेशा ऋतु के अर्पण करें भगवान को, जो भी ऋतु का फल हो। इसके बाद हम करेंगे दीपक का पूजन। तो एक पुष्प में मैंने रोली और चावल लगाकर पुष्प दीपक पर अर्पण कर दिया है, तो हमारे दीपक का पूजन हो जाएगा। गौरी गणेश के बाद हमेशा दीपक का पूजन होता है। इसके बाद अगर आपके पास धन्वंतरी जी की कोई तस्वीर है, कुबेर जी की आपके पास कोई तस्वीर है, तो आप उस तस्वीर का पूजन कर सकते हैं। कुबेर यंत्र है अगर आपके पास तो उनका पूजन कर सकते हैं। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप एक सिपाड़ी ले लें। सिपाड़ी को आप इस तरह कलावे से लपेट लें। देखिए इस तरह से आप, कलावा क्या एक मर्यादित होता है, तो कलावा से लपेट कर एक वस्त्र अर्पण कर देते हैं हम। पाड़ी के रूप में यहाँ हम भगवान जी को विराजमान करेंगे। हमेशा चावलों का आसन आप ज़रूर दें। आप चाहें तो यहाँ पर अष्टदल कमल बना सकते हैं, आपकी स्वेच्छा है। इसके बाद हम स्नान करवाएंगे। तो जिस तरह हम चार बार जल, अगर तस्वीर होती है तो चार बार स्नान करवाते हैं ना, जैसे हाथ धुलाते हैं, पैर धुलाते हैं, तो यहाँ पर तस्वीरों का तो नहीं कर सकते। जिस तरह से पाड़ियों का पूजन कैसे करेंगे हम, पूरी गीली हो जाएंगी। तो हम वही मन में भाव करते हुए प्लेट में जल छोड़ते जाएंगे, पंचा में छोड़ देंगे, फिर शुद्ध जल जरूर छोड़ेंगे, घुमाते हुए आपको हमेशा छोड़ना है। देखिए इस तरह मन में आप भाव करें कि हम भगवान को स्नान करा रहे हैं, जल पिला रहे हैं। मन की भाव की पूजा होती है हमेशा, तो भाव मन में हमेशा आप भाव करें और आप इस तरह से पूजा कर सकते हैं। उस तरह आप चंदन लगाएंगे। देखिए धन्वंतरी जी पर भी आप चंदन लगाएंगे, कुबेर जी पर आप चंदन लगाएंगे, चावल लगाएंगे, उसके बाद आप पुष्प चढ़ाएंगे। अगर आपके पास माला है तो आप माला भी अवश्य पहनाएं। आज के दिन हो सके तो आप धन्वंतरी जी पर तुलसी जरूर अर्पण करें, क्योंकि ये आयुर्वेदिक के देवता हैं। तो एक कोई भी जड़ी बूटी अगर आपके यहाँ यहाँ है तो जड़ी बूटी आप भगवान पर ज़रूर चढ़ाएं, बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं, खुश होते हैं। धनतेरस के दिन धन्वंतरी जी की पूजा करने से धन्वंतरी जी जो देवता हैं आयुर्वेदिक के, बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। आपका पैसा कभी भी दवाइयों में, आयुर्वेदिक चीज़ों में खर्च कभी भी नहीं होगा, आपके यहाँ कभी कोई बीमार नहीं होता। तो उनकी पूजा आप ज़रूर करें। तो देखिए इस तरह गुलाल अबीर आप चढ़ा दें। और धनतेरस के दिन कोई भी एक खरीदारी ज़रूर की जाती है, सोने की, चांदी की, तांबा, पीतल, लोहा नहीं खरीदना, स्टील नहीं खरीदना, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। उसके बाद जो भी आपने ख़रीदा है, एक पुष्प में रोली और चावल लगाकर उसका पूजन आप ज़रूर करें, ये विशेष ध्यान रखें। आज के दिन धनिया ज़रूर चढ़ाया जाता है, तो पुराना धनिया नहीं लेना है आपका। आप आज के दिन थोड़ा सा धनिया खरीद के ज़रूर लाएं, भले ही पचास ग्राम लेकर आएँ, उसका भोग लक्ष्मी जी को आप ज़रूर लगाएं, बहुत जल्दी प्रसन्न होती हैं। इसके बाद आप भोग लगाएंगे। घर की बनी हुई चीज़ों का हमेशा भोग लगाएं। मैं आपको बार बार बोलती हूँ, घर की में हमेशा शुद्धता रहती है, तो घर की बनी हुई चीज़ों का आप भोग लगाएं। इसके बाद आप तीन बार जल का आचमन जरूर करवाएंगे। भोग के बाद लौंग इलायची से भगवान का भोग लगाएंगे। देखिए इस तरह से लौंग इलायची का भोग ज़रूर लगाएं। भोग के बाद हमेशा लौंग इलायची का भोग लगाना चाहिए। हो सके तो आज पान का भी भोग लगा सकते हैं, आपकी श्रद्धा है। देखिए पूजा का ऐसा रहता है, जितना बड़ा करो आप उतनी बड़ी हो जाती है। पान ले आएंगे तो पान का भोग लग जाएगा, अगर लौंग इलायची है तो लौंग इलायची का लगा दीजिए। तो देख सकते हैं आप, सुविधा के अनुसार देख लें। मोर पंख आपको आज के दिन ज़रूर लेकर आना है घर में। मोर पंख आप पूजा में ज़रूर रखें, बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। इसके बाद अब जलाएंगे हम दीपक। तो आज के दिन कुबेर जी का एक अलग से दीपक जलाया जाता है, जैसे यम दीपक जलाया जाता है धनतेरस के दिन, वैसे ही कुबेर जी का धन का दीपक आज के दिन जलाया जाता है। तो अब एक बड़ी सी आप सरैया ले लें, हमारे यहाँ उसको सरैया ही बोला जाता है, यानी बड़ा दीपक बोला जाता है। तो उसमें चार बातियाँ देखिए मैंने लगा ली हैं। दूँगी खील बतासे आप ज़रूर चढ़ाएँ। तो खील बतासे भी देखिए मैंने यहाँ पे रख दिए हैं। और अब देखिए अब करेंगे हम कुबेर जी के दीपक का पूजन। तो थोड़े से मैंने चावल रख दिए हैं और उसके ऊपर रख दिया है दीपक, उसको प्रज्वलित कर लूँगी। दीपक को हमेशा दीपक को प्रज्वलित करने के बाद ही पूजा जाता है। तो देखिए चारों दीप बातियों को मैंने जला लिया है। इसके बाद मैं रोली और चावल से दीपक को पूजन कर रही हूँ। तो देखिए रोली चावल लगाकर दीपक पे चढ़ा दिया है, तो दीपक का भी हमारा पूजन हो गया है। इस तरह से हमारे यहाँ धनतेरस पर तेरह दीपक जलाए जाते हैं। तो आपके यहाँ जैसे जलाए जाते हों आप ऐसे जला सकते हैं। हमारे यहाँ तेल के दीपक जलते हैं, तो आपके यहाँ जो परंपरा हो आप उस हिसाब से कर लें। हमारे यहाँ तो तेल के ही दीपक जलते हैं, तो हम तेल के ही जलाते हैं। तो बस आटे के मैं आज जला नहीं रही हूँ क्योंकि आज धनतेरस नहीं है, अभी धनतेरस नहीं आई है, तो मैं तो आपको सिर्फ एक करके डेमो के रूप में वीडियो बना रही हूँ। तो आप इस तरह से कर सकते हैं। कच्चे आटे के दीपक हमारे यहाँ जलाए जाते हैं। इसके बाद करेंगे हम आरती।
और आरती से पहले अगर आपके यहाँ कोई तिजोरी है जहाँ आप अपने पैसे वगैरह रखते हैं, उस जगह का आप पूजन आज के दिन ज़रूर करें। तो वहाँ पर आप स्वास्तिक बना दें, रोली चावल से पुष्प लगाकर रोली चावल आप ज़रूर चढ़ा दें। और रोली चावल चढ़ाने के बाद धूप और दीप आप ज़रूर दिखाएंगे। आप जहाँ पर भी अपने पैसे रखते हैं, चाहे आपकी तिजोरी बड़ी हो चाहे छोटी हो, सिर्फ धूप दीप रखा दिखाना है, वहाँ दीपक रखना नहीं है, क्योंकि अगर मतलब थोड़ा सा भी अगर भूल चूक होती है तो आपकी पूरी तिजोरी साफ़ हो जाएगी <laughs> यानी जल सकती है। इसलिए इस चीज़ का आप थोड़ा सा विशेष ध्यान रखें। थोड़ा सा धूप दीप दिखाकर पुनः अपना दीपक वहीं द्वारा दूसरी जगह विराजमान कर दें। तो देखिए आरती भी हमारी हो चुकी है। इसी तरह धनतेरस पर पूजा की जाती है। धनतेरस पर दरवाजे पर आप बंदरवास ज़रूर टांगे, इस चीज़ का आप विशेष ध्यान रखें। छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, इन पर हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए। वैसे तो मैं सारी विधियों के बारे में वीडियो बना रही हूँ, लाइन बाई लाइन आप लोगों के लिए वीडियो बनाती चली जा रही हूँ। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। तो इसी तरह धनतेरस की पूजा की जाती है। मैं आशा करती हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आई है। अगर मेरी पूजा विधि आप सभी को बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है तो वीडियो को आप लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि आप जब वीडियो को लाइक करते हो तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए राधे राधे।